श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कार्तिक पूर्णिमा का आखिरी दिन होता है और कार्तिक माह की पूर्णिमा के दिन ही इस बार साल का आखिरी चंद्र ग्रहण पड़ रहा है और साल का आखिरी चंद्र ग्रहण होने के साथ साथ यह अद्भुत और कई अच्छी और बुरी घटनाओं को लेकर आने वाला है। कार्तिक पूर्णिमा की रात को सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक ही रेखा में होंगे और पृथ्वी के बीच में रहने से इसकी छाया चंद्रमा पर पड़ेगी, जो कभी-कभी इसे एक आकर्षक लाल रंग कर देती है। हम इस महीने यानी नवंबर 8 तारीख को पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण देखेंगे और चंद्र ग्रहण के समय आपको क्या कार्य करने चाहिए, क्या नहीं करने चाहिए और आपको क्या उपाय करना है चंद्र ग्रहण के पहले और चंद्र ग्रहण के बाद में, यह हम आपको बताने जा रहे हैं। अधिकतर पूर्णिमा के दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण कलाओं में होता है। इस प्रकार अधिकतर ग्रहण के समय पर चंद्रमा पूरी तरह से पृथ्वी की छाया से ढक जाएगा और चंद्रमा के अंदर का भाग सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होने लगेगा। इसी तरह चंद्र ग्रहण होगा। यह चंद्र ग्रहण भारत में अधिकतर इलाकों में नहीं दिखाई देगा। ऐसे में ग्रहण का सूतक काल भी प्रभावित नहीं होता है। अगर आप सूतक काल मानते हैं तो सूतक का समय आपको बता दिया जाएगा इस वीडियो के माध्यम से। और अगर आप ग्रहण को भी मानते हैं तो ग्रहण मानना बहुत ही आवश्यक होता है, खास करके गर्भवती नारी और जो नवजात शिशु हैं उनके लिए ग्रहण बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। ग्रहण के समय में क्या-क्या सावधानियां अपनानी चाहिए आपको हम आज बताने वाले हैं और ये उपाय आप अगर कर लेते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, क्योंकि ग्रहण एक ऐसा होता है जिसे आप अनदेखा नहीं कर सकते। ग्रहण के समय पे आप बिल्कुल भी घर से बाहर ना निकलें, खिड़की दरवाजे को पर्दों से ढक दें, दरवाजे लगा दें, क्योंकि ग्रहण की परछाई भी अगर गर्भवती स्त्री और नवजात शिशु पर पड़ती है तो उसका असर कहीं ना कहीं छोड़ ही देता है। मंगलवार के दिन 8 नवंबर को लगने वाला है चंद्र ग्रहण और इसके अनुसार भारत का समय रहेगा, भारत में इसका समय रहेगा शाम को पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शुरू हो जाएगा और जो शाम को छः बजकर अठारह मिनट तक खत्म होने वाला है। यह चंद्र ग्रहण भारत में कुछ जगहों पर नजर आएगा, जबकि देश में ग्रहण का सूतक काल प्रभावी नहीं रहेगा। फिर भी हमारे पुराण शास्त्रों में लिखा है कि ग्रहण जब भी पड़ता है तो सूतक मायने रखता है, सूतक का पालन करना चाहिए। सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण दोनों ही खास माने जाते हैं और शुभ अशुभ की संचेत करने की चेतनाएं हमें देते हैं। हालांकि इस खगोलिक घटना के माध्यम से इसे देखा जाता है। कई ज्योतिष भी इसे मानते हैं कि आप अगर ग्रहण के समय में कुछ ऐसे कार्य करते हैं तो जो कोई आपके जीवन में काफ़ी प्रभाव छोड़ जाते हैं। जैसे ग्रहण लगता है उस समय पे आप चाकू छुरी से कोई चीज़ ना काटें। ग्रहण के समय पे आप कोई शुभ कार्य भी नहीं कर सकते, पूजा पाठ भी नहीं कर सकते। भगवान के पट लगा दें अपने अपने घरों में, मंदिरों के भी पट बंद हो जाते हैं। सूतक खत्म होते ही आप स्नान करें, भगवान को स्नान करवाएं, घर को स्वच्छ करें। ग्रहण के समय पर खास करके बुजुर्गों और बच्चों को खास सावधानी बरतनी चाहिए। बच्चों को घर से बाहर बिल्कुल ना निकलने दें। आपको बता दें कि इस ग्रहण का असर सीधे आंखों पर पड़ता है। आंखों के अलावा शरीर के मस्तिष्क में और कई अंगों में भी पड़ता है। ये आंशिक रूप से हमारे शरीर में इसका असर छोड़ देता है। इसका हमें बाद में पता चलता है और हम अनदेखे में, अनजाने में कोई ऐसे कार्य कर जाते हैं ग्रहण के समय जिसका नुकसान हमें ज़िंदगी भर भुगतना पड़ता है। चंद्र ग्रहण के समय आप दूरबीन से भी चंद्र ग्रहण ना देखें तो ज़्यादा अच्छा है। चंद्र ग्रहण देखना है तो आप टीवी के माध्यम से देख सकते हैं। अगर आप चंद्र ग्रहण के समय पे कोई धार्मिक गतिविधि कर रहे हैं तो वो भी नहीं की जाती है, क्योंकि कहा जाता है कि ग्रहण के समय पे भगवान कष्ट में होते हैं, क्योंकि चंद्र देवता भी भगवान का ही रूप है। चंद्रेश्वर भगवान, चंद्रमौली भगवान, भगवान शिव का अवतार हैं। आपको बता दें कि सूतक काल के समय में आप शुभ अशुभ की आशंकाएं भी देखने को मिलती होंगी। देश दुनिया में कई ऐसी जगह हैं जहां पर कई ऐसी घटनाएं होती हैं सूतक काल के समय पर। तो आप सूतक काल के समय पर कोई भी शुभ कार्य या ऐसा कार्य करने से बचें, जैसे कि मशीनें चलाना। कई ऐसी फैक्ट्रियां भी बंद कर दी जाती हैं सूतक काल लगता है या ग्रहण लगता है उस समय पर। तो अगर आप कोई बिजनेस करते हैं, कोई फैक्ट्री चलाते हैं तो सूतक काल के समय पर और ग्रहण के समय पर यह कार्य करना थोड़ी देर के लिए बंद कर दें, जिससे जनजीवन में कोई हानि ना हो। सूतक काल का समय हम आपको बता देते हैं। 8 नवंबर मंगलवार को चंद्र ग्रहण पड़ रहा है, जो कि शाम को पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शुरू हो जाएगा और छः बजकर अठारह मिनट तक समाप्त भी हो जाएगा। कुल समय अवधि रहेगी 45 मिनट 48 सेकंड की। तो इस समय पर आप कोई भी ऐसा काम ना करें।
अगर कोई गर्भवती महिला है तो वे सूतक काल के समय पर अपने पेट के ऊपर गेरू से या फिर लाल चंदन से अपने पेट को लपेट लें, मतलब कि लेपन कर लें अपने पेट पर, या फिर आप किसी भी गीले कपड़े को लाल चंदन में भिगो लें और उसे अपने पेट पर लगा लें। जिस समय पर चंद्रग्रहण पड़ रहा हो उस समय उतनी देर के लिए आपको यह कार्य करना है, या फिर आप लाल चंदन को गीला करके अपने पेट पर लगा सकते हैं, जिससे कि आपके होने वाले नवजात शिशु पर कोई दुष्प्रभाव ना पड़े। अगर आप बुजुर्ग हैं और गर्भवती महिलाएं हैं, आपको भूख लग रही है, कहा जाता है कि ग्रहण के समय पर खाना भी नहीं खाना चाहिए, तो आप खा सकते हैं। जो भी भोजन करें उसमें तुलसी पहले से ही डाल दें ग्रहण लगने से पहले, और आप भूखे ना रहें। ग्रहण लंबा होता है, उस समय पर आप खा पी सकते हैं, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि तुलसी का सेवन अवश्य करें। जो भी खाने पीने की वस्तुएं हैं उनमें तुलसी अवश्य डाल दें, क्योंकि ग्रहण से दुष्प्रभाव खाने पर ना पड़े, इसलिए तुलसी पवित्र मानी गई है। तुलसी खाने पीने के सामान में अवश्य डाल देनी चाहिए। पीने के पानी में भी आप तुलसी अवश्य डाल दें। यदि कोई व्यक्ति बीमार है तो वे भी तुलसी का सेवन करके भोजन कर सकते हैं, कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो दर्शकों, ऐसे ही कई बहुत सी जानकारियां हैं जो हमारे चैनल के द्वारा बताई जाती हैं। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पर और भी जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।